Hello friends, Shubha's home garden में आपका स्वागत है। और आज हम बात करेंगे अपने जलीय पौधों की सर्दियों में देखभाल कैसे करते हैं। तो हमारे सबसे ज़्यादा लोकप्रिय जो पौधे हैं, जलीय पौधे हैं, वो हार्डी waterlilies हैं। और ये हमारी क्लाइड आइकन वाटर लिली है। और हार्डी waterlilies की केयर ना के बराबर है। इनको कोई देखभाल नहीं चाहिए होती है सर्दियों में। बस केवल आप देखें कि जो भी पत्ती पीली पड़ रही है या जो भी पौधे का हिस्सा या जो हमारे वाटर कैबेज है उनका अगर कोई हिस्सा पीला पड़ गया है तो उसी को बस आप निकाल दें। क्योंकि जो भी पौधे का हिस्सा सड़ रहा होता है वो ऑक्सीजन यूज़ कर लेगा। तो हमारे जो पॉट में पानी है उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी, जो हमारे मछलियों को परेशान करेगी, क्योंकि हर एक पॉट में मैंने मछलियाँ डाल रखी हैं। तो देखिए, जो भी पीली पत्ती हो बस उसी को निकाल दीजिए। ये एक और तरह की कोलोराडो हार्डी वाटर लिली मेरे पास है। और अब हम बात करते हैं king of Siam tropical water lily की। अब जैसे आप देख सकते हैं इसमें पत्तियां कम हो गई हैं और फूल भी नहीं आ रहे हैं, पत्तियों का आकार भी छोटा हो गया है। पानी लेकिन इस कंटेनर में बिल्कुल साफ़ है मछलियों की वजह से। इसकी ये जो पौधा है हमारा, अब चूँकि डॉर्मेंसी में है और
इसीलिए इसकी ज़्यादा पत्तियाँ पीली पड़ रही हैं। और एक समय ऐसा आएगा जब हमारे कंटेनर में केवल ये पौधा बल्ब के फॉर्म में रहेगा मिट्टी के अंदर, और अगले सीज़न में मार्च के बाद में इसमें नई पत्तियां आएंगी और उसके डेढ़ महीने के बाद से फूल आने शुरू हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं हमारी ट्रॉपिकल waterlilies के बारे में, जो विविपैरस ट्रॉपिकल लिलीज़ होती हैं, जैसे हमारी लिंडसे वुड है, इसमें अभी भी फूल आ रहे हैं। जो विविपैरस लिलीज़ होती हैं उनका डोर्मेंसी का पीरियड बहुत ही कम होता है, बहुत ही छोटा होता है, सिर्फ एक से सवा महीने तक, और इसमें खूब फूल आते हैं, सारे साल फूल आते हैं। ये देखिए अभी भी इसमें दो बड्स हैं। ये शाम का वीडियो है तो फूल बंद हो चुके हैं। और ये हमारी purple joy tropical water lily है, ये भी एक विविपैरस वाटर लिली है। देखिए इसमें अभी भी एक बड है।
और पत्तियाँ ज़रूर सर्दियों में थोड़ी सी कम हो जाती हैं लेकिन कभी भी हमारा टब जो है वो पूरी तरह से खाली नहीं होता है, पौधा रहता है। तो विविपैरस लिलीज़ हमारी जो होती हैं वो कोल्ड टॉलरेंट होती हैं और ये एक स्पेंट आउट फ्लावर है, इसको मैंने हटाया नहीं है और मुझे लगता है इसमें पॉलिनेशन हो गया है। इसमें देखिए इसकी ओवरी का हिस्सा जो है वो फूला हुआ है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि इसमें से मुझे सीड्स मिलेंगे जो कि मैं अगले साल जिनको उगाऊंगी। और जो भी हिस्सा पीला पड़ गया है इसमें भी विविपैरस लिलीज़ में भी अगर कोई हिस्सा सड़ रहा है या पत्ती ख़राब हो गई है तो उसको आप निकाल दीजिए। ये देखिए बड्स हैं इसमें और पानी बहुत ही साफ़ है। तो विविपैरस हमारी लिलीज़ हैं, देखिए उभार दिखाई देगा इनमें और बहुत ही आसानी से ये मेंटेन हो जाती हैं और फूल भी बहुत आते हैं विविपैरस लिलीज़ में। अब हम बात करते हैं लोटस के बारे में। तो ये मेरा येलो पियोनी लोटस है। ये देखिए कुछ इसकी एरियल लीव्स हैं और कुछ लीव्स जो हैं कुछ इसकी पत्तियाँ सड़ रही हैं। और हमें लोटस में ध्यान इस चीज़ का रखना है कि आपको कभी भी पूरी पत्तियाँ एक साथ नहीं हटानी है। कुछ जो इनका हरा हिस्सा है उससे ये पौधे अपना खाना बनाते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। और जब पत्तियाँ पूरी तरह से ही सड़ जाएं, सूख जाएं, तभी आपको उनको निकालना चाहिए। और अगर लगता है आपको कि कोई हिस्सा सूख गया है तो भी आप पानी से, पानी के लेवल से एक इंच ऊपर से ही उसको काटें, एक इंच ऊपर से ही काटें, क्योंकि पानी जो है इसके तने के अंदर से लोटस के ट्यूबर के अंदर चला जाता है, तो वो आपके लोटस को सड़ा देगा और आपका पौधा पूरी ही तरह से ख़त्म हो जाएगा। तो आप पत्तियों को रहने दीजिए लोटस की, अपने आप सड़ने दीजिए और जब वो लगभग सड़ना उनकी शुरुआत हो जाए तब आप उसको खींच करके निकाल दीजिए। मेरे पास लोटस की कई वैरायटीज़ हैं और लोटस इस समय डॉर्मेंसी में है। ये देखिए पत्तियाँ सूख रही हैं, कुछ पत्तियों का हिस्सा ये सूख रही है पत्ती, कुछ पत्तियों का हिस्सा जो है वो अभी भी हरा है।
कुछ नई पत्तियाँ भी निकल रही हैं क्योंकि मैंने अपने कंटेनर्स को शिफ्ट कर दिया था उस हिस्से में जहाँ पर कम से कम चार से पाँच घंटे की उनको धूप मिले। और पानी जो है हमारा वो insulator के रूप में काम करता है और हमारे ट्यूबर्स को प्रोटेक्ट करता है। नई पत्तियाँ कुछ निकल आई हैं इसमें और सर्दियों में भी पानी पानी का इवेपोरेशन होता है तो आप वाटर लेवल को मेंटेन करके रखिए और इस तरह से आप अपने ट्यूबर्स को बचा सकते हैं, lotus को बचा सकते हैं। Thank.